हेलो दोस्तों, नमस्कार। चैनल पे आपका स्वागत है एक और latest update और वीडियो के साथ। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों काफ़ी बड़ी न्यूज़ अभी IGNOU की तरफ से आ रही है सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों ये नोटिफिकेशन है एग्जाम्पशन को लेकर। दोस्तों काफ़ी दिन से जो स्टूडेंट लगातार इंतजार कर रहे थे कि एग्जाम्पशन का कोई भी नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया था। हालांकि जैसा कि यूजीसी ने पहले ही बोला था कि एग्जाम्स एग्जाम्प्ट किया जाए उन स्टूडेंट्स को, इंटरनल असेसमेंट के हिसाब से आगे बढ़ाया जाए जिनका एग्ज़ाम जून 2021 में नहीं हुआ है। तो किन किन स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जाएगा, किन को नहीं किया जाएगा, उसी के लेके नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है IGNOU की तरफ से फाइनली। तो उसी के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इस तरह के latest update और वीडियोज़ IGNOU से रिलेटेड आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कुछ देर पहले ही ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। हालांकि आप इसको आईग्राम पे देख पाएंगे। यहाँ पे आईग्राम पे आएंगे तो यहाँ पे सबसे ऊपर ही आपको इस नोटिफिकेशन को देखने को मिल जाएगा। इसको आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। अब इस नोटिफिकेशन में क्या लिखा है पूरा डिटेल में आपको समझा दूं, किनको प्रमोट किया जाएगा किनको नहीं प्रमोट किया जाएगा। आप भी डिटेल में इसको पढ़ सकते हैं। मैं शॉर्ट में आपको समझा देता हूं। काफ़ी जो है लंबा है, हालांकि ज़्यादा लंबा भी नहीं है, डेढ़ पेज का है ये नोटिफिकेशन, एक से डेढ़ पेज का। मैं पूरा डिटेल में आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों किनको प्रमोट किया गया है, नोटिफिकेशन में क्या लिखा गया सब्जेक्ट करके वो मैं आपको बता दूं। Exemption for appearing term examination first year course of bachelor and master degree term and examination June 2021 conformity of UGC order dated July 2021, 16 जुलाई 2021, 16 जुलाई 2021 को जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था जिसमें यह बोला गया था कि इंटरनल असेसमेंट के हिसाब से आगे उनको प्रमोट किया जाए। वो स्टूडेंट है फर्स्ट ईयर के जिनका एग्ज़ाम, जो आप ध्यान से समझ लीजिएगा, जिनका एग्ज़ाम जून 2021 में फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम पड़ रहा था, चाहे वो मास्टर के थे चाहे बैचलर के। मीन्स जो स्टूडेंट, जो ईयरली प्रोग्राम के स्टूडेंट जुलाई 2020 में एडमिशन लिए थे, जुलाई 2020 में जिन भी स्टूडेंट ने फ्रेश एडमिशन लिया था, चाहे वो मास्टर का था चाहे बैचलर का student, certificate diploma PG diploma की बात नहीं हो रही है, उनका तो एग्ज़ाम होगा ही होगा। ये ईयरली प्रोग्राम मास्टर बैचलर की बात हो रही है, जिन्होंने जुलाई 2020 में एडमिशन लिया था, जिनका एग्ज़ाम जून 2021 में पड़ रहा था, उनको आगे प्रमोट किया जाएगा। ठीक है, ध्यान से समझ लीजिएगा। और इसी के साथ साथ इस जिन जो बीसीए एमसीए के स्टूडेंट हैं, बीसीए के स्टूडेंट हैं, सॉरी एमसीए के नहीं, बीसीए के स्टूडेंट जो हैं, <clears throat> जिन्होंने जैन जिन्होंने जैन 2021, ठीक है, जैन 2021 में एडमिशन लिया है, उनको भी प्रमोट किया जाएगा। यही चीज़ लिखा गया है इसमें कि in continuation of notification third July and nine July 2021 term and examination June 2021, it is further notified that student are following bachelor and master degree programs who are enrolled in first year of the program July 2020 admission session. July 2021 session में जिन्होंने एडमिशन लिया था, बैचलर डिग्री के स्टूडेंट हो या मास्टर डिग्री के स्टूडेंट हो, उनके फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम जो पढ़ रहे थे जून 2021 में, उनके लिए उनको एग्जाम कर दिया गया है। उनके आने वाले नेक्स्ट सेमेस्टर, ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट ईयर के हिसाब से उनको प्रमोट किया जाएगा, ठीक है। यही ये नोटिफिकेशन में लिखा गया है, ये देख लीजिए, first year of bachelor degree programme और first year of master degree programme, ठीक है। तो इसमें B A G, B com G, B S C G, B T S, B A B T M, B A E C H, B A B A I C H. अब इसमें अब बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएंगे, तो कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है। केवल फर्स्ट ईयर को टारगेट किया गया, केवल फर्स्ट ईयर को प्रमोशन मिल रहा है जिन्होंने जुलाई 2020 में फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया, चाहे वो मास्टर को हो चाहे बैचलर को हो, ठीक है। सेकेंड ईयर की बात बिल्कुल भी नहीं हो रही है, ठीक है। तो अब इसमें ये सब्जेक्ट मेंशन कर दिया गया है और देखिए रजिस्टर्ड जुलाई 2020 सेशन, ठीक है, और मास्टर के ये सारे प्रोग्राम हैं, ठीक है। अब बीसीए के लिए फर्स्ट और सेकेंड ईयर सेमेस्टर में जिन्होंने रजिस्टर्ड किया है जनवरी 2021 में, ठीक है, उनको भी प्रमोट किया जाएगा। और MSc MSCS first and second semester registered in Jan 2021, उनको प्रमोट भी किया, उनको भी प्रमोट किया जाएगा। अब जो ये बोल्ड में लिखा गया है इसको आप थोड़ा ध्यान से समझ लीजिएगा। In further clari, uh, clari, uh, sorry, clarified that exam, uh, examination for the second year course of bachelor degree program registered in July 2020 admission session and BCA degree programs registered Jan 2021 admission session third, uh, third and fourth semester will be held in December, ठीक है। अब जिन्होंने सेकेंड ईयर की रजिस्टर्ड किया था जुलाई 2020 में, उनका एग्ज़ाम करवाया जाएगा, ठीक है, चाहे वो आ, जो सॉरी चाहे वो बैचलर के स्टूडेंट हो चाहे फाइनल ईयर के हैं, तो उनका तो होगा ही होगा, ठीक है। बैचलर आप अब काफ़ी सारे स्टूडेंट ये सोचेंगे बैचलर डिग्री का अगर उन्होंने जुलाई में जो जुलाई 2020 में सेकंड ईयर मिले तो उनको प्रमोट किया जाएगा, जी नहीं, उनका एग्ज़ाम होगा दिसंबर में, ठीक है। दिसंबर जो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट को पढ़ लेते हैं। Other programs except except program mention above above are not covered. जो मतलब कि इसमें यह कि जो इसमें प्रोग्राम नहीं किया गया उनको इनके अंदर में नहीं रखा गया, उनका एग्ज़ाम करवाया जाएगा, ठीक है, जैसे कि ऑलरेडी करवाया जा चुका था जून 2021 में। Means certificate, diploma, PG diploma, इन सभी का एग्ज़ाम करवाया जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है exemption is not applicable to any other content such as practical. अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो इसमें देख लीजिएगा असाइनमेंट पूरा जमा कराना है, प्रैक्टिकल का कोई एग्जाम्पशन नहीं मिलेगा और प्रोजेक्ट का कोई एग्जाम्पशन नहीं मिलेगा। Dissertation, internship, field work, journal, जो भी स्टूडेंट का ये सारी चीज़ें हैं उनको एक प्रैक्टिकल वगैरह कंडक्ट करना, अपना जो है अटेंड करना पड़ेगा, रिपोर्ट जमा करानी पड़ेगी, प्रोजेक्ट रिपोर्ट, ये सब के लिए कोई एग्जाम्पशन इनमें नहीं दिया जाएगा, ठीक है।
The examination fee already paid, जिन्होंने ऑलरेडी एग्जामिनेशन फ़ीस पे की है, अगर वो प्रमोट हो रहे हैं तो उनका नेक्स्ट ईयर के लिए एडजस्ट कर दिया जाएगा, ये चीज़ इसमें लिखा गया है, ठीक है। The student who want to give examination, जो प्रमोट नहीं होना चाहते, एग्ज़ाम देना चाहते हैं, वो एग्ज़ाम दे सकते हैं दिसंबर में, अपना वैलिडिटी के अंदर ही वो एग्ज़ाम जब दे, देना चाहते हो तो दे सकते हैं, ठीक है, ये लिखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे लिखा गया है the result mark grade card term examination first year course covered under the exemption scheme mention above will be updated university after only only after the completion of term examination for all the courses of second year, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट पिछली बार भी सवाल कर रहे थे, इस बार भी जो पिछली बार प्रमोशन हुआ था इस बार भी, ठीक है। तो जब तक अपना नेक्स्ट ईयर का पूरा सब्जेक्ट, पूरा एक भी सब्जेक्ट बचना नहीं चाहिए, प्रैक्टिकल को कवर करते हुए सब कुछ जब तक कंप्लीट कर नहीं लेंगे तब तक आपको प्रमोशन नहीं मिलेगा, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। The exemption scheme scheme applicable for the courses of first year, ठीक है, on account of COVID COVID nineteen no no partial exemption will be sorry exemption is admissible, ठीक है। केवल फर्स्ट ईयर के लिए ये प्रमोशन किया गया, एग्जेम्पशन दिया गया है। तो फर्स्ट ईयर में चाहे मास्टर हो चाहे बैचलर को, जुलाई 2020 में इनरोल होना चाहिए। जुलाई 2020 में बार बार बोल रहा हूँ, काफ़ी सारे स्टूडेंट अभी सवाल करने लगेंगे मैं प्रमोट हुआ कि नहीं हुआ, मैं प्रमोट हुआ कि नहीं हुआ। आप अपना जो है एडमिशन ईयर ज़रूर बताएंगे, अगर कम कम नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में भी लिखेंगे तो अपना एडमिशन ईयर ज़रूर बताएंगे, फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर। केवल फर्स्ट ईयर की बात हो रही है, फाइनल ईयर की भी बात नहीं हो रही है, ना तो सेकेंड ईयर की बात हो रही है, ठीक है। इंटरमीडिएट स्टूडेंट केवल फर्स्ट ईयर की बात हो रही है, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर में अगर एनरोल्ड हैं जुल जुलाई 2020 में तभी आप प्रमोट होंगे, अदरवाइज प्रमोशन नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अब इसमें कोई सवाल अगर समझ में नहीं आ रहा है या मुझसे कोई पॉइंट छूट गया तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, मैं जवाब जरूर दूंगा। इस पर एक लाइव सेशन भी करेंगे, उसमें और डिटेल में बात करेंगे। ये नोटिफिकेशन आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। तो फिर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट था, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, ठीक है। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कोई नई वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।